चलें मैं दोबारा से आपको बता देता हूँ कि आज नब्बे दिन हो चुके हैं हमारे course को, आज नब्बेवां दिन है। किसी भी किस्म का सिली Question भी आप पूछ सकते हैं, गो अहेड, देखता हूँ मैं आप कितने सिली Question पूछ सकते हैं। लेकिन Question आपका शर्त यह है कि पांच से सात सेकंड का Question हो, आंसर मैं लंबा दूंगा ताकि आपको चीजों की समझ आए। आप कोई भी Question पूछ सकते हैं, एनी Question, ठीक है। वह मैनू नहीं पूछने लग जाना बाबा ये दाढ़ी क्यों छोटी करा ली या कटिंग तो नहीं करवा ली, ये चीजें नहीं पूछनी, ठीक है। पर्सनल Question नहीं, data science से रिलेटेड, राइट। Let's see जी मारिया क्वेश्चंस।
अस्सलाम सर। सर मेरा एक Question है कि ना जब हम मतलब ना मॉडल्स को देखते हैं कि ना कौन सा मॉडल बेस्ट है, खुद से इवेल्युएट करते हैं क्या ना एफ वन स्कोर और एक्यूरेसी प्रिसीजन स्कोर की बेस पे, तो अगर हमारे पास दो मॉडल्स की ना precision score, accuracy, F one score ना सेम आ जाए तो कौन सा मॉडल हम चूज करेंगे कि बेस्ट है और फिर आगे किस तरह से लेके चलेंगे?
इसकी सेम एग्जांपल वो है कि जब एक बंदा इंटरव्यू ले रहा है और दो कैंडिडेट सेम पोजीशन पे आ गए हैं तो कुछ ना कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिनको अजम्पशंस बोला जाता है, वो दोनों मॉडल्स की डिफरेंट होती हैं। सो आप अपने डेटा को देखेंगे, डेटा की टाइप को देखेंगे, डेटा के फीचर्स को देखेंगे और चेक करेंगे आपके डेटा की क्वांटिटी कितनी है। हमेशा एक मॉडल जो है वो ज्यादा डेटा को प्रेफर करेगा, दूसरा मॉडल कम डेटा को। कुछ डेटा, कुछ मॉडल्स प्रेफर करते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा को, कुछ प्रेफर करते हैं नॉन नॉर्मल को, ठीक है, नॉन not नॉन पैरामेट्रिक को। सो ये आपने अजम्पशंस को मीट करते हुए आगे जाना है। क्यों? क्योंकि आपका डेटा जो मॉडल है वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है आपके टेस्ट डेटा पे, अननोन डेटा जो आपको अभी मिला ही नहीं है उस पर आपने चेक ही नहीं किया। सो आप दोनों मॉडल्स को भी साथ लेके जा सकते हैं और बार बार चेक करते करते जा सकते हैं, या दोनों में से कोई एक चूज कर लें बेस्ड ऑन द अजम्पशंस, ठीक है। और हमेशा मॉडल को चूज करते हैं आप मल्टीपल मैट्रिक्स की बेस पे, एक मैट्रिक के बेस पे कभी ना चूज करें। F one is not enough to choose one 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 model, ठीक है। आपको मल्टीपल मैट्रिक्स की बेस पे देखना होता है। और मल्टीपल मैट्रिक्स कैसे काम करते हैं, इसके पीछे भी काफी क्वेश्चंस हैं कि जी कंप्यूटेशन मेरे पास कितनी है, कितना अच्छा परफॉर्म करेंगे, डेटा मेरा कैसा आ रहा है। There are many things behind that. So basically आपको डेटा की नॉलेज है, आपको मॉडल्स की नॉलेज है, अजम्पशंस का पता है, then you can choose the best model. और ये आप हैं, कोई चीज गलत नहीं होती। हमेशा चीजों की एक्यूरेसी ज्यादा या कम हो सकती है, गलत नहीं हो सकती, ठीक है। सो ये आप हैं एज ए डेटा साइंटिस्ट, आपने अपनी मार्केट करनी है कि मैंने ये मॉडल चूज किया बिकॉज, वो बिकॉज का आंसर आपको पता होना चाहिए। सीधे अल्फाज के अंदर फिल्म डालने आनी चाहिए बंदे को कि किस तरीके से मॉडल अच्छा काम कर रहा है, क्योंकि आपने मार्केट करनी है वो चीज, ठीक है। अगर आपको ही नहीं पता, वो आपसे किसी ने Question पूछ लिया तो वो काम खराब होगा। नेक्स्ट Question पे चलते हैं, शिराज भाई का Question.
अस्सलाम सर।
वालेकुम सलाम।
सर मेरा Question ये है कि जो हम पहले जो अपना मॉडल है उसको ट्यून करें, पहले मॉडल को फिट करेंगे, फिर इसके बाद ट्यून करेंगे ना, हाइपर ट्यूनिंग उसके बाद करेंगे, और फिर इसके बाद फिर एक और दफ़ा फाइनल ट्यूनिंग करेंगे। और दूसरा Question ये है कि हमने क्या नाम है जो अपना एक डाटा ट्रेन कर लिया, अब अगर मुझे उस किसी दूसरे डाटा सेट पे लगाना है तो क्या वो उस पर तो वर्क नहीं करेगा, तो उसके लिए क्या अनसुपरवाइज लर्निंग को यूज़ किया जाएगा? क्योंकि अगर हम एक ही डाटा अगर करके चल रहे हैं और दूसरे पर अगर कोई ट्रेन कर चेक करना चाहें तो फिर तो सिंपल वही फीचर्स होने चाहिए जो आगे जाके उसको प्रिडिक्ट कर सकते।
अच्छा, पहली चीज़ तो यह है कि जो हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग की आपने बात की, अगर आप एक मॉडल को चूज करके चला रहे हैं ना, तो आपने पहले उसे ट्रेन करना है सिंपल पे, अगर आप करना चाहते हैं, इट्स अप टू यू। वो सिर्फ आपको एक आइडिया देगा एक्यूरेसी कितनी आ रही है on default setting. Default setting क्या होती है? डिफॉल्ट सेटिंग होती है कि जब आप उस इस, इस क्लास पे जाते हैं ना, किसी मॉडल की माउस को लेके जाते हैं, तो वो आपको बताता है कि ये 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 तीन ऑप्शन है, ऑन डिफॉल्ट हमने ये वाली सिलेक्ट की हुई है। मिसाल दे देता हूँ आपको, डिसीजन ट्री एल्गोरिथम है हमारा। आप डिसीजन ट्री क्लासिफायर को सिलेक्ट करते हैं, उसने वो जो आपके पास, अ, एंट्रोपी या जिनी इम्प्योरिटी जो है उसमें से एक को डिफॉल्ट पे रखा है, वो जिनी इम्प्योरिटी जो है डिफॉल्ट पे है। सो वो मॉडल के hyper parameters already default setting पे भी कोई ना कोई पड़े हैं। ट्यूनिंग का मतलब यह है कि आप उनको डिफॉल्ट से हटा के कुछ और टेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। सो इसका मतलब है जो आप पहले डिफॉल्ट पे मॉडल चला रहे हैं वो, वो भी एक मॉडल है, वो हाइपर पैरामीटर्स के साथ ही है, लेकिन कुछ सेट वैल्यूज उसके अंदर ऑलरेडी पड़ी हुई हैं ऑन डिफॉल्ट सेटिंग, ठीक है। सो अगर आप वो कर लें इट्स अप टू यू, नहीं भी करते तो आप अपने पैरामीटर्स डायरेक्टली भी चला सकते हैं, ठीक है जी। पहली बात का तो ये आंसर हो गया। सेकंड जो आपने Question किया वो मुझे भूल गया, इसी वजह से मैं कह रहा था एक एक Question करें, दोबारा से पूछिएगा जरा।
सर मेरा Question ये है कि अगर हमने एक डाटा ट्रेन कर लिया, ट्रेन भी कर लिया, टेस्ट भी कर लिया, जस्ट लाइक डायमंड सेट, उसको करने के बाद अगर मुझे अब उसी मॉडल को किसी और डाटा सेट पे लगाना है तो वो तो यूज़ नहीं होगा उसके ऊपर। अब तो मुझे उसके दूस, दूस, वो
मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको बताता हूँ क्या चीज़ होती है। जब आप कोई भी मॉडल ट्रेन करते हैं ना, वो हिस्टोरिकल डेटा की बेस पे होता है। अब Machine Learning की एक और टाइप है, एक होती है कि आप सिर्फ और सिर्फ जो आपके पास डेटा पड़ा है उस पर मॉडल को ट्रेन करते हैं। एक टाइप ऐसी होती है जब आपके पास रियल टाइम में डेटा आ रहा है, आप मॉडल को साथ-साथ ट्रेन करते रहते हैं, अपडेट करते रहते हैं, ठीक है। हम पढ़ रहे हैं हिस्टोरिकल डेटा वाली इस वक्त। जब हम Machine Learning को अच्छे से समझ जाएंगे, फिर हम डेटा फीड वहां से देंगे, मॉडल ऑटोमेटिकली अपडेट होता जाएगा, और वहां पे हम स्पैन लगा सकते हैं कि मॉडल को अपडेट करो एवरी 24 आवर्स अगर स्टॉक मार्केट का डेटा है, या हर 5 सेकंड बात कर लो, हर 10 सेकंड बात कर लो, इट्स अप टू यू, ठीक है। अब हम सब जब आप हिस्टोरिकल डेटा पे किसी Machine Learning के मॉडल को ट्रेन कर रहे होते हैं तो आपके फीचर्स सेम होते हैं हमेशा ट्रेनिंग और टेस्टिंग के, वो चेंज नहीं हो सकते। नंबर ऑफ फीचर्स और उनकी वैल्यूज जो हैं वो वही रहती हैं जो, जो डेटा टाइप की पहले आपने ट्रेनिंग में दी है। मैं एक मिसाल देता हूँ, टाइटैनिक के डेटा में अगर आपने सर्वाइव्ड के कॉलम को प्रेडिक्ट करना है, बाकी सारे कॉलम अगर आपके प्रेडिक्टर्स हैं ना, तो जब आपने मॉडल को अननोन वैल्यू को देखना है ना, तो बाकी सारे कॉलम्स की वैल्यू देनी है आपने। ये नहीं होगा कि आप एक को मिस कर जाएंगे। सो ट्रेनिंग में जितने भी आपके प्रेडिक्टर्स हैं, जब आपने किसी अननोन वैल्यू को प्रेडिक्ट करना है, आपके उसके अंदर भी वो सारे के सारे प्रेडिक्टर्स की वैल्यूज होनी चाहिए, ठीक है। So then it will work. ये नहीं होगा कि आप कोई और डेटा उठा के उसमें डाल देंगे। उसके लिए एक मेथड यूज होता है न्यूरल नेटवर्क के अंदर, जिसको हम ट्रांसफर लर्निंग बोलते हैं। जब हम न्यूरल नेटवर्क्स के अंदर जाएंगे तब मैं आपको बताऊंगा कि आप एक ट्रेंड मॉडल को कैसे ट्रांसफर लर्निंग के थ्रू अपने डेटा पे लगा सकते हैं।
इमेज नेट के अंदर ये ज़्यादा यूज होता है, ठीक है। मिसाल के तौर पे दुनिया में मॉडल्स तैयार पड़े हैं, for example image net classifier है एक, वो क्या करता है, ऑब्जेक्ट को क्लासीफाई करता है। आप उसको उठाएं, आपका कोई भी इमेज का डेटा है उस मॉडल को वहीं पे फिट कर सकते हैं उस पर। सो इसको ट्रांसफर लर्निंग बोलते हैं, which we will learn in upcoming days. और मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस टर्म को जरूर पढ़िएगा, ट्रांसफर लर्निंग क्या होती है, ठीक है। एक मॉडल को ट्रेन किया, उठा के उसी के पैरामीटर्स दूसरे पे ले गया। जी दानिश।
अस्सलाम वालेकुम अम्मार भाई। I want to know machine is not capable of doing such thing.
वालेकुम सलाम जी।
मतलब जो कल हमने जिस तरह किया है तो कैपेबल नहीं थी हमारी मशीन है ना, वो चल नहीं रही थी प्रॉपर तरीके से, तो इसका क्या हल होगा? हाइपर मैट हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग कैसे करेंगे हम लोग? तो कल सारा यही इशू बना रहा है कि चल नहीं रहा था।
ठीक है, बिल्कुल इस पे हमारे इंशाल्लाह अपकमिंग लेक्चर के अंदर मैं तीन चीज़ें आपको बताने वाला हूँ। एक है गूगल कोलैब, ठीक है, मैं असल में उसको प्रेफर नहीं करता, रीज़न ये है कि आपके डेटा की प्राइवेसी नहीं रहती, लेकिन टेस्टिंग के लिए बेस्ट है। गूगल कोलैब एक चीज़ है। सेकंड, गिटहब की कोड स्पेसेस हैं। अब आपको नहीं पता होगा क्या है, लेकिन जिनके पास गिटहब स्टूडेंट डेवलपर पैक या टीचर डेवलपर पैक है, they can utilize the power of code spaces. Code spaces क्या है? ये वर्चुअल मशीन्स हैं गिटहब की, मतलब आप घर पे बैठ के अपने पीसी पे कोडिंग करेंगे, रिसोर्सेज आपके यूज नहीं होंगे, कोई और यूज होंगे। थर्ड वन इज केगल पे डायरेक्टली जाके आप काम कर सकते हैं। सो आपको अपनी मशीन को चलाने की जरूरत ही नहीं है, आप वहां पे रन करके साइड पे बैठ जाएं। एक और तरीका ये होता है, रोजाना बंदा सोते ही है, जैसे अभी जिशान भाई को भी नींद आ रही है, उनको जमाइयाँ आ रही हैं, सो हम सोते हैं रोजाना, ठीक है। उस वक्त आप अपने मॉडल को ट्रेनिंग पे लगा के सो जाएं, चलता रहे, वो कितनी देर चल जाएगा, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, फटने नहीं लगा पीसी, टेंशन ना लें, गर्म हो जाएगा। और इनमें एक सिस्टम होता है कि जब ज़्यादा गर्म हो जाए तो वो फिर आपको पता है वो फिर वहीं पे बंद हो जाता है सिस्टम। हाँ, लेकिन ऐसा ना कीजिएगा कि ग्राफिकली इंटेंसिव एप्लीकेशन चला दिए, बाद में वहाँ पे तुसी बैठ के अपने लैपटॉप पे हाथ सेक रहे हो। सो डोंट डू इट, इतना भी इंटेंसिव काम नहीं करना हमने, बस उतना काम करें जितना चल सके, राइट जी, ओके। सो इंशाल्लाह इस पे हम बात करेंगे। मैं हमेशा एक बात करता हूँ कि हमारे पास साठ साठ सत्तर सत्तर हज़ार के मोबाइल होते हैं, तो लैपटॉप मंगवा लिया होता है। ऐसे चेंज दिस मेंटालिटी, लैपटॉप में इन्वेस्ट करें अगर आप data science में आ रहे हैं, बिलीव मी, आप इंशाल्लाह फ्यूचर में ना कभी कहेंगे कि यार एक बंदे ने अच्छा मशवरा दिया था उस, उस उन वक्तों में, क्योंकि जाहिर बात है पाँच सात साल बाद आपको समझ आनी इस चीज़ की, उन वक्तों में उसने मशवरा दिया था, मैंने लैपटॉप परचेज कर लिया, ठीक है। कमेटी पालो यार किसी के साथ, कमेटी का पता क्या होती है? नहीं पता, मैं ज़्यादा देसी बातें कर रहा हूँ तो मैं आपको बता देता हूँ। आप बैंक लोन ले लें, ठीक है, या आप, अ, किसी के साथ मिल के वो जो होता है ना मंथली इंस्टॉलमेंट्स पे कुछ ले लें, do something and please find some, some, uh, some way out to buy a laptop, ठीक है। और अच्छे स्पेक लैपटॉप की मैंने codanics के अंदर अक्सर औकात मैंने, आप जाएंगे codanics के फेसबुक ग्रुप के अंदर लैपटॉप लिखेंगे तो मैंने स्पेक्स वहाँ पे एक पोस्ट की हुई है, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। जी मोहम्मद तुफैल भाई।
आपकी आवाज़ नहीं आ रही, सॉरी फॉर दैट। नहीं, हैंड फ्री का मसला नहीं है, हैंड फ्री कनेक्टेड नहीं है जूम के साथ। आप इसको सेट करने की कोशिश करें, मैं तब तक एहसान भाई की तरफ जाऊँ। जी एहसान भाई।
जी सर, कुछ तो अ, जो मेरा Question है ना वो तो शिराज भाई के अ, साथ जो है ना आंसर में क्लियर हो गया था, लेकिन फिर भी मैं कुछ आपसे पूछता हूँ। जैसे कि हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग हो गई, क्रॉस वैलिडेशन हो गई और मॉडल सिलेक्शन हो गई, ये सारा काम तो हमने मशीन के साथ ही कर दिया, इंसान की इन्वॉल्वमेंट कहाँ गई? अगर ये सारी ऑटोमेशन ही है कि उसने बता देना कि कौन सा मॉडल अच्छा है, कौन सा बेहतर है, कौन सा नहीं है, कौन कौन सी चीज़ें कौन कौन सी चीज़ें लगानी चाहिए, तो फिर इंसान का नॉलेज और हमारी जो अपनी परफॉर्मेंस है वो कहाँ है? Thank you, मेरा ये Question था।
यार ये इंसान ही हम बैठे हैं यहाँ पे बैठ के जो डिस्कस कर रहे हैं कोड कैसे लिखना है, ठीक है। कोड खुद ब खुद नहीं लिखा जाता होता, लिखा भी जाए कोड इंटरप्रिटेशन नहीं खुद ब खुद करता था, कर भी दे तो कोड खुद से एक्स वाई सिलेक्ट नहीं करता, कर भी दे तो ट्रेन टेस्ट स्प्लिट के बाद कोड खुद से मैट्रिक्स के बेस पे नहीं अंदाजा लगा सकता, because you have to choose at each and every point everything. मैं आपको एक बात बताता हूँ, अगर इतना ही आसान है चैट जीपीटी यूज कर लेना या सारा कुछ यूज कर लेना, तो फिर लोगों को अभी तक प्रोग्रामर्स की इतनी जरूरत क्यों है? क्यों मार्केट डबल से ट्रिपल होती जा रही है प्रोग्रामर्स की या डेटा साइंटिस्ट की? रीजन ये है कि डेटा के ग्राफ बनाना काम नहीं है, डेटा के मॉडल ट्रेन करना काम नहीं है, डेटा के मॉडल ट्रेन करने के बाद इंटरप्रिटेशन करके रिकमेंडेशन देना काम है, जो एक इंसान का काम है, ठीक है। ये कभी नहीं हो सकता कि data science का फील्ड पूरे का पूरा रिप्लेस हो जाएगा AI से। रीजन क्या है, AI को हम एज ए टूल यूज कर सकते हैं। मिसाल वही है, मैथमेटिशियन पुराने दौर में क्या करते थे, पेन पेपर के ऊपर सारी इक्वेशन रिजॉल्व करते थे, फिर आए कैलकुलेटर, उन्होंने धावा बोल दिया कि कैलकुलेटर आ गया, कहते थे कि जी कैलकुलेटर के खिलाफ बाकायदा यूएस के अंदर स्ट्राइक्स हुई थी, लेकिन अभी इस वक्त मैथमेटिशियंस हैं सबसे ज़्यादा कैलकुलेटर यूज करते हैं। फिर एक्सेल शीट आ गई तो उन्होंने और भी एडवांस कर दिया, पाइथन आ गया, डेटा फ्रेम्स आ गए, एसक्यूएल्स, नॉन एसक्यूएल्स, तो ये चीज़ें आगे से आगे जाती जाएंगी। अगर आपको ये लगता है कि सब कुछ ऑटोमेट हो रहा है तो कर कौन रहा है ऑटोमेट? हम ही कर रहे हैं ना, कोई रोबोट थोड़ी ना कर रहा है। तो ये सारा का सारा हम ही कुछ कर रहे हैं, ठीक है। सो ऑब्वियसली आपको शायद लग रहा हो कि वर्चुअल बैठे हैं या हम पीसी पे काम करना है तो ऑटोमेटिकली हो जाएगा, ऐसा कभी नहीं होने वाला। ऑटोमेट हो सकता है काम, लेकिन कैसे इनिशियल इनिशिएट करेगा? ऐसा तो नहीं हो सकेगा कि वीएस कोड खुद ही चला और खुद ही मेरा लेक्चर लेके खुद ही से सारी प्रैक्टिस करने लग गया। You have to actually choose something, you have to think about it, you have to think about the problem. जो स्टार्ट में Question था ना, वो आपने सोचना है, डेटा आपने कलेक्ट करना है। आपको पता है कि डेटा पोल्यूशन कहाँ पे ज्यादा है, कहाँ पे कम है। सो अगर आप पुराने सारे लेक्चर को दोबारा से देख लेंगे या आप सिर्फ उनके टाइटल पढ़ लेंगे, आपको एक फ्लो नजर आएगा। वो फ्लो जो है वो एक डेटा साइंटिस्ट बनाता है, ठीक है। तो I think आपको Question का आंसर मिल गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं डॉक्टर फर्रुख नवीद की तरफ।
अस्सलाम वालेकुम सुन सकते हैं मुझे?
जी जी, आपकी आवाज़ थोड़ी सी कट रही है, पर, पर बोलिएगा प्लीज़।
अब सही आ रही है डॉक्टर साहब?
जी जी बोलिए प्लीज़।
अच्छा डॉक्टर साहब, अ, मेरे को तीन चार सवाल आते हैं, अगर आप इजाजत दें तो वन बाय वन मैं आपसे पूछ लूँ।
जी पूछें, क्विकली पूछिएगा ताकि मैं एक का जवाब दूं, फिर अगला, फिर अगला।
जी जी कोई क्लियर।
जी
जी जी कोई पहले तो वो मैं यूट्यूब पे वेट करता रहा, मुझे पता नहीं था यहाँ पे आपने लिंक शेयर किया है, तो थोड़ा सा अगर आप मुझे समरी बता दें, क्योंकि इसकी रिकॉर्डेड वीडियो भी नहीं होती ना इस जूम मीटिंग में। आप कह रहे थे प्रेजेंटेशंस का कहा था आपने कि प्रेजेंटेशन जो है ना वो भी होंगी, तो वो हो चुकी है या अभी आपने क्या प्लान किया उसका?
होंगी प्रेजेंटेशंस हो चुकी हैं, रिकॉर्डेड मिल जाएंगी आपको, रिकॉर्डिंग्स इसकी मिल जाएंगी। अगर मुझे बिलाल भाई और उस्मान भाई अलाउ करते हैं, बिकॉज उनके चेहरे भी आए हैं और उनका मटेरियल भी आया है वीडियो के अंदर, अगर वो अलाउ करते हैं then it will be fine for me to upload them on YouTube.
अच्छा ठीक है। अच्छा दूसरा सवाल ये है कि अ, हमने अभी तक जो डाटा डिस्कस किया है ना वो क्रॉस सेक्शनल डाटा डिस्कस किया है बेसिकली ना, तो फाइनेंस में हम पैनल डाटा से डील करते हैं जिसमें हमारे पास फाइनेंशियल्स होते हैं, नंबर ऑफ कंपनीज होती हैं और नंबर ऑफ ईयर्स होते हैं। तो किस तरह से डील करेंगे उस पर आपका कोई स्पेसिफिक लेक्चर होगा या उसको खुद से हमने समझना है?
अच्छा, पहली बात यह है कि मैंने स्टार्ट में बताया था कि हम एक डेटा टाइप को पहले लेके चलेंगे जिसका नाम है रेक्टेंगुलर डेटा या क्रॉस सेक्शनल डेटा आप बोल दें, या इसको हम एक्सेल की शीट्स बोल दें, पांडास डेटा फ्रेम्स बोल दें, या हम डब्बों वाला डेटा इसे बोल दें, ठीक है, कॉलम और रोज वाला डेटा, इस पर हम काम कर रहे हैं। अब जब हमें ये अच्छे से समझ आ जाएगा, हमें एक थ्योरेटिकल माइंडसेट हमारा सेट हो जाएगा, फिर हम चलेंगे टाइम सीरीज एनालिसिस की तरफ जिसकी आप बात कर रहे हैं, स्टॉक मार्केट की तरफ, फाइनेंस की तरफ, या कोई भी ऐसा डेटा जो टाइम के साथ हमारे पास आ रहा है, तो उसको बोलते हैं टाइम सीरीज का डेटा। और उस पर जब हम चलेंगे हम इसको नहीं छेड़ेंगे, फिर सिर्फ उसकी बात होगी।
हम्म,
फिर हम चलेंगे इमेज क्लासिफायर्स की तरफ, सिर्फ इमेज का data, convolutional neural networks, image net neural network, ResNets वगैरह, उनकी बात होगी। फिर इमेज की जब हट जाएगी फिर हम टेक्स्ट की तरफ जाएंगे। तो अभी हमने तीन किस्म के और डेटा सेट जो है मेनली वो देखने हैं, जिसमें इमेज का डेटा, टाइम सीरीज का डेटा है और हमारे पास टेक्स्ट का डेटा है। एक और डेटा टाइप है जिसको ऑडियो वीडियो का डेटा कहते हैं, वो इसमें मैं शामिल करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन वही चीज़ सबके पास अच्छी मशीनें नहीं होती, जारी बात है, अच्छी हों भी कितनी की अच्छी हो सकती है, मेरी इनफ नहीं होगी ऑडियो के डेटा को डिटेक्ट करने के लिए, और इस पर एल्गोरिथम्स भी नहीं बने हुए अभी तक। सो इंशाल्लाह वो later on we will see. और दो हज़ार जब एक बाईस था आई थिंक, हमारा डेटाथॉन हुआ था यूबीएल के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, और हमारी एक टीम ने ऑडियो एनालिसिस की बेस पे रिकमेंडेशन दी थी इन ऐप ऑफ यूबीएल, तो उसने विन भी किया था थर्ड प्राइज। पाइथन का चिल्ला पहली दफा हुआ, उसमें से वो टीम निकली थी। सो हमने उस पर काम किया और वी नो कि बहुत बड़े मसले होते हैं खासतौर पे कंप्यूटेशन को लेके। हम बात करेंगे इन तीन डेटा सेट की इंशाल्लाह आने वाले दिनों में।
अच्छा और चीज हमने बहुत सारे रिग्रेशन के मॉडल्स पढ़ लिए, क्लासिफिकेशन के भी पढ़ लिए, तो इसमें एक चीज जो मुझे अभी तक समझ नहीं आ रही कि हम कोई भी मॉडल की प्रेडिक्शन करने से पहले ये चेक करते हैं कि वो मॉडल अजम्पशंस को मीट कर रहा है या नहीं कर रहा है, क्योंकि जब तक वो अजम्पशंस को मीट ना कर रहा हो, मल्टीकोलिनियरिटी का इशू ना हो, उसमें हेटेरोस्काडिस्टिसिटी का इशू हो, तो फिर हम इसको कैसे जस्टिफाई करते हैं, या अभी तक हमने नहीं पढ़ा, आगे पढ़ेंगे जाकर।
अच्छा, पहली चीज़ ये है कि ये वो एक, एक कहते हैं ना कि टीचिंग की हिकमत में कुछ चीज़ें शामिल होती हैं। अगर आप लोग जो टीचर्स हैं उनको पता है कि अलफ बे पे ते टे से डायरेक्टली अगर हम नामों की तरफ चले जाएं तो काम ख़राब होता है, ठीक है। हमने फिर हिजे जोड़ना सिखाने होते हैं। तो यहाँ पे हमने machine learning को स्टार्ट से देखा, ठीक है, बिल्कुल बेसिक से कि कैसे मॉडल रन करना है, कोडिंग की प्रैक्टिस की, कुछ टर्मिनोलॉजी सीखी। अब हमने जब ऐप डेवलपमेंट की तरफ जाना है ना, तब हमने अजम्पशंस को भी साथ पढ़ना है, मैथमेटिक्स को भी साथ पढ़ना है, और हमने वो मॉडल चूज करना है जो अजम्पशन को मीट करता हुआ, ठीक है।
ओके।
और वो अजम्पशंस जो है हमने ले डाउन करनी है सारी। जैसे कि मैंने पहले भी बताया आपको कि जब मैं कह रहा हूँ कि ये इसकी अजम्पशन है नॉन पैरामेट्रिक डेटा पे नहीं लगेगी, पैरामेट्रिक डेटा पे ही लगेगी।
हम्म। हम्म।
सो वी नो कि हमें पहले नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन चेक करनी है, या उसको हमने स्केल करना है या नॉर्मलाइज करना है। So these kind of things इंशाल्लाह we will learn in upcoming days.
hmm.
Secondly, जब मैं अजम्पशन की बात करता हूँ, आपने देखा होगा स्लाइड्स के अंदर मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे डेटा ये होना चाहिए, यहाँ पे डेटा ये होना चाहिए, लीनियर ट्रेंड होगा तो ये नहीं चलेगा, इंडिपेंडेंट होना चाहिए, रिलेशनशिप डिपेंडेंट होना चाहिए।
हम्म,
क्योंकि मेरे माइंड में ये है कि मैंने ये सब कुछ पढ़ा दिया, वो खासतौर पे डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट क्या है, नॉर्मल, पैरामेट्रिक, नॉन पैरामेट्रिक क्या है।
ठीक है।
सो इंशाल्लाह हम इसको देखेंगे, बट बहुत डिटेल में नहीं, क्योंकि मैंने स्टैट में ये चीज़ें बता दी हैं, अब सिर्फ टर्मिनोलॉजीज यूज की जाएंगी।
अ, डॉक्टर साहब मैं ये पूछना ये चाह रहा था कि python में हम फिर चेक कैसे करेंगे कि ये जो वेरिएबल है या हेटेरोस्केडास्टिसिटी या जो रेजिडुअल्स हैं वो कोरिलेटेड तो नहीं है फीचर्स के साथ, तो इस तरह का कोई इसमें आपने पढ़ा दिया है, मैं मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि क्योंकि मेरी नजर से नहीं गुजरा, ये आप आगे पढ़ाएंगे।
नहीं नहीं, मैं आपको बताता हूँ क्या चीज़ है। ए, एक छोटी सी बात यह है कि जब हम रेजिडुअल्स की बात करते हैं, जब मैंने मैट्रिक्स पढ़ाए थे तो उसके अंदर मैंने रेजिडुअल्स की आपके साथ बात की थी, शायद आपके, अ, शायद आपने वो लेक्चर नहीं सुना या उस पर भी प्रैक्टिस नहीं की होगी। तो रेजिडुअल्स बाकायदा मैंने बताया, और मैट्रिक्स के अंदर mean squared error, absolute error के बारे में हमने बात की, उसकी इक्वेशंस भी देखी, सारा कुछ हमने देखा। अब बात रही अजम्पशंस की, एक चीज़ सीधी है, किसी मॉडल के अजम्पशंस ना मीट करें ना तो वो मॉडल गलत परफॉर्म करता है, ये तो सबको पता है, ठीक है।
हम्म। जी। जी।
सो मेन ट्रिक ये है कि आप सारे के सारे मॉडल जो है आपके पास रन करके जो बेस्ट परफॉर्म करेगा ऑटोमेटिकली वो अजम्पशंस भी मीट कर रहे हैं। Obviously we have to check that.
सही है, ठीक है।
देखिए दो शॉर्टकट है ना कि हम अजम्पशंस को मीट करके एक मॉडल चूज कर लें, या हम सारे मॉडल रन करके बेस्ट मॉडल देख के उसकी अजम्पशंस देख लें, दो ही तरीके।
हम्म। जी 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 बिल्कुल।
सो कान इधर से पकड़ लें या हम इधर से पकड़ लें, बात सेम ही है एट the end, ठीक है। सो ये शॉर्ट, क्योंकि ये course छह माह का है तो स्ट्रेटेजीज वो बताई जा रही हैं कि डायरेक्टली इंडस्ट्री में एप्लीकेबल हो।
अच्छा। अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें लेबल इनकोडिंग के हवाले से ना आपने भी कुछ अपनी नोटबुक में जब लेबल इनकोडिंग की है तो हमारे पास जो है ना कुछ डेटा ऑर्डिनल स्केल पे था, नॉमिनल नहीं था, तो हमने लेबल इनकोडर यूज कर लिया। तो बाज़ औक़ात उसमें कोई ऑर्डर भी होता है जिसकी इंपॉर्टेंस भी होती है, तो हम जब उसको डमीज में कन्वर्ट करेंगे तो वो मीनिंगफुल होगा, या फिर उसकी हिरार्की क्रिएट करेंगे। तो अगर सिर्फ डमी क्रिएट करेंगे तो ये स्पेसिफाई नहीं होगा कि कौन सी चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कौन सी कम इंपॉर्टेंट है। तो इसको हम किस किस तरह से कंसीडर करेंगे? जैसे आपने टिप्स वाला डेटा दिया ना, तो डेज हैं उसके अंदर कि डिफरेंट डेज में जो है वो कस्टमर आते हैं, तो उसका तो कोई ताल्लुक नहीं है ना, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता किस डे में है, तमाम डेज इक्वल है। लेकिन अगर हम एज वाइज या कोई ब्रैकेट इस तरह किस किस्म की बनी हुई है, इनकम के स्लैब बने हुए हैं, तो उसमें ऑर्डर इम्पोर्टेंट होता है, तो उसको हम किस तरह से इनकोड करेंगे?
मैं आपको बताता हूँ इनकोडिंग का क्या रूल है, हम क्यों करते हैं। पहले तो हमने ये देखना है, हर चीज को बेस से देखेंगे तो हमें समझ आ जाएगी। इनकोडिंग हम इसलिए करते हैं कि नामों को हम इंटीजर्स के साथ रिप्लेस कर सकें। अब ऑर्डिनल इनकोडिंग क्यों होती है? क्योंकि हमें पता हो कि यार जीरो है तो ये गुड है, वन है तो बेटर है, टू है तो बेस्ट है, या वन टू थ्री भी कर लें उसको, ऑर्डर है उनका, ठीक है। ऑर्डर हम इस वजह से रखते हैं ताकि रिवर्स डिकोडिंग जिसे या रिवर्स इनकोडिंग कहते हैं हम जिसे, वो कर सकें, ठीक है। इसी वजह से ऑर्डर रखा जाता है ना। अगर ऑर्डर नहीं भी है, जस्ट इमेजिन हमारे पास ऑर्डर कोई नहीं है, हैपहैजर्डली हमने जो वैल्यू काउंट की बेस में हमने नंबर्स दे दिए, ठीक है, डिक्शनरी बना के हम मैनुअली भी दे सकते हैं। तो कम से कम उन वैल्यूज को आपने मेंटेन रखना है कि अगर आपने गुड को टू दिया है तो वो टू ही आए, बेस्ट को वन दिया है तो वो एंड पे बेस्ट ही आए, वन ही आए, ठीक है। सो ये मेंटेन जो है ये इसके लिए हम यूज करते हैं। अब ऑर्डिनल इनकोडिंग जो है अगर आप वो यूज कर लें ऑर्डर के डेटा के लिए, तो फिर आपको बेसिकली हर फीचर को देखना पड़ेगा कि ये इसमें ऑर्डिनल डेटा है या नहीं है, ये कैटेगोरिकल सिंपल है या ऑर्डिनल है। तो मैंने तो उस चीज को इस जान से छुटकारा पा लिया कि सारे कैटेगोरिकल सारे ऑब्जेक्ट के डेटा को लेबल इनकोड कर दो ताकि आपके पास डेटा प्रिजर्व हो जाए, सिंपली। सो स्टेप बचाया मैंने। आप उस तरीके से भी जा सकते हैं, इस तरीके से भी जा सकते हैं, but at the end it matters कि आप एंड पे वही नामों को दोबारा से रिवर्स डिकोड कर लें या डिकोड कर लें, ठीक है। सो इंशाल्लाह जब आप ऐप बनाएंगे इसके अंदर इन चीज़ों को हम मद्देनजर रख के चलेंगे। Hopefully that was your last question because we have a lot of people down there. जी फरवा प्लीज बोलिएगा।
अस्सलाम सर। सर मेरा क्वेश्चन ये था कि जब अ, अ, हम लोगों ने लॉजिस्टिक रिग्रेशन किया था तो उस पर आपने बताया था कि जो डिपेंडेंट वेरिएबल होता है अ, मतलब जो टारगेट वेरिएबल होता है अगर वो अ, हम लोगों के पास हो तो उनका एक दूसरे के साथ कोरिलेशन नहीं होना चाहिए।
वालेकुम सलाम।
अगर हम मल्टीपल लें तो उनका कोरिलेशन हाई नहीं होना चाहिए। तो इसकी क्या वजह है कि क्यों नहीं होना चाहिए?
लॉजिस्टिक रिग्रेशन के अंदर फीचर्स का कोरिलेशन नहीं होना चाहिए, आप इस इसकी बात कर रही हैं या फीचर और टारगेट का?
नहीं आप फीचर का एक दूसरे के साथ ही होना चाहिए।
अच्छा, इसको इसी चीज को जो अभी हम बात कर रहे थे पहले कि मल्टी कोलिनियरिटी और बाकी चीजें जो इसमें मैटर करती हैं, क्योंकि हमने अभी मैथमेटिक्स उसकी नहीं पढ़ी, हमें नहीं पता जो एट the end हमारे पास प्रोबेबिलिटी आती है उसका क्या इंपैक्ट है इसके ऊपर।
और जो हमारे पास लीनियर इंडिपेंडेंस और डिपेंडेंस की रेशियो है वो किस तरीके से मेंटेन होती है। जब हमारे मैथमेटिक्स के लेक्चर आएंगे ना, उसके अंदर आप देखेंगे कि लीनियर रिग्रेशन की मैथमेटिक्स से हम स्टार्ट करेंगे कि क्यों डिपेंडेंट होना जरूरी है, क्योंकि उसने एक लीनियर ट्रेंड बनाना होता है और उसकी अजम्पशन ये है लीनियर रिग्रेशन की। क्योंकि लॉजिस्टिक रिग्रेशन लीनियर रिग्रेशन की बेस पे चल रहा है मॉडल आगे, ठीक है। सो इस वजह से हम ये देखते हैं कि हमारा फीचर का टारगेट के साथ तो डिपेंडेंट रिलेशनशिप होना चाहिए, लेकिन फीचर्स का आपस में नहीं होना चाहिए। उसकी रीजन क्या है? अगर फीचर का आपस में होगा ना तो इसका मतलब ये है कि दोनों फीचर जो हैं वो एक ही आउटपुट को जीरो या वन बनाने में अपने जान का जोर लगा देंगे, which we will see mathematically as well. और कभी कभार इसको बाइसनेस बोला जाता है। मिसाल के तौर पे मैं आपको मिसाल देता हूँ, हमारे पास तीन लोग हैं, ठीक है, और इन तीन लोगों ने वोट दे के एट द एंड डिसाइड करना कि क्लास का मॉनिटर कौन बनेगा। अब मेरी बात सुनिएगा, दो उसमें से कैंडिडेट के बहन भाई हैं और एक इंडिपेंडेंट है बंदा। आप खुद सोचे क्या बना, वो आपस में एक दूसरे पे डिपेंड कर रहे हैं, राइट। तो उन्होंने क्या करना, बाइसनेस क्रिएट करनी होगा ना, मैं मैं तुम्हें फलां चीज कहूंगी तो ये मेरी बात मान लो, सो वो ऑटोमेटिकली बाइसनेस आ जाती है, ठीक है। ये अजम्पशन है, नहीं मीट होती तो वो गलत परफॉर्म करेगा या कम एक्यूरेट परफॉर्म करेगा, करेगा जरूर, ठीक है। वो बच्चे होते हैं ना जिनको काम पे भेजे और वो काम कर भी लेते हैं अक्सर औकात, लेकिन वो ऐसे ही काम करते हैं कि आइंदा उनको कहना ही नहीं पड़ता हमें कि आप काम करो, वो इतना खराब काम करते हैं। सो ये वही चीज़ है कि अगर हम इस पर बात करें then it would be working in different way. Hopefully आपको समझ आ गई होगी इस चीज़ की, बट जब मैथमेटिक्स हम देखेंगे इसको और भी डिटेल में देखेंगे। नेक्स्ट शिराज भाई का एक और क्वेश्चन है, क्विकली पूछ लीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम सर। सर मेरा क्वेश्चन ये है कि जो अभी हमें जो कोडिंग में इश्यूज आ रहा है, जैसे पाइपलाइन के या जो आपने पढ़ाई सारी चीज़ें, इसको किस तरह ओवरकम किया जाएगा? मतलब कुछ कोड तो वो कुछ कोड तो वो गिटहब को पायलट खुद ही बता देता है, तो वो उसको फिर समझे किस तरह, मतलब चैट जीपीटी करें या क्या करें?
Practice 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 practice. मैं आपको एक बात बता देता हूँ, कोड जहां से भी आप सीखें एट द एंड आपको डॉक्यूमेंटेशन पे जाना पड़ता है, डॉक्यूमेंटेशन ऑफ दैट लाइब्रेरी, ठीक है। अब मैं मेरी तरफ से ये है कि मैं आपको सैंपल कोड जो रनिंग कंडीशन में वो आपको प्रोवाइड करता हूँ और फिर उसको समझाता भी हूँ कि पाइपलाइन में क्या है। अब ऐसा नहीं मैं कर सकता कि अब इस स्टेज पे आके लाइन बाय लाइन कोड आपको समझाऊं, ये मैंने पहले भी आपको क्लियर किया था। You have to practice a lot, इतनी प्रैक्टिस आपको करनी है कि आपके जुबान से भी कोड निकले, हाथों से भी कोड निकले, और वो दिन रात भी कम पड़ जाएंगे आपको प्रैक्टिस करने के लिए। I know that. अगर आप वो प्रैक्टिस नहीं करते तो मसला होगा। So you have to practice a lot, ठीक है जी। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कितनी प्रैक्टिस करते हैं, राइट। नेक्स्ट चलते हैं जी हम, जी मेरे पास जी लास्ट तीन चार क्वेश्चन मैं लूंगा, इसके बाद वी विल सी कि हम कैसे आगे मूव करते हैं। जी बिलाल भाई।
सर जब हम अ, कर रहे थे हार्ट डिजीज डेटा पे रिसर्च पे काम कर रहे थे तो उसमें मैंने एक चीज़ नोट की थी कि जब स्पेशली क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम में जिसकी जो मैट्रिक्स है उसके अंदर क्लासेस थी, उस क्लासेस में इम्बैलेंस था।
For example majority minority classes की, तो उसको रिसर्च करते करते I came across imbalance data set. क्या हम इस चीज़ को देखेंगे फ्यूचर में कि क्योंकि मैंने मैं किसी का पॉडकास्ट भी सुन रहा था और वो कह रहे थे कि अ, जब आप कंपनी में किसी किसी जगह पे काम करते हो तो वहाँ पे आपके पास जो डाटा सेट मिलता है वो बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस होता है। तो क्या इस चीज़ को हम अ, देखेंगे आगे जाके? क्या हमारी मैट्रिक्स जो है वो इनएक्यूरेट हैं क्योंकि हम बैलेंस डेटा का जो है ना वो मिसाल के तौर पर टारगेट वेरिएबल जो है ना उसके अंदर बैलेंस बहुत इम्बैलेंस बहुत ज़्यादा है, मेजोरिटी क्लासेस ज़्यादा है और माइनॉरिटी बहुत ही कम। जैसे डाटा डाटा सेट जो हार्ट डिजीज का था उसमें सिर्फ दो थी जो नंबर फोर सेवेयर डिजीज की थी। तो क्या ऐसी उसको हम अ, इसके लिए आप कोई स्ट्रेटेजीज बताएंगे या कुछ चीज़ें पढ़ाएंगे?
अच्छा, पहली चीज़ तो ये मैं सबको क्लियर कर दूं कि इम्बैलेंस डेटा सेट ऐसा डेटा सेट होता है जब आप क्लासेस को प्रेडिक्ट कर रहे हैं ना, से फॉर एग्जांपल मेरे पास तीन क्लासेस हैं, हमने तीन तीन क्लासेस के अंदर डेटा को डिवाइड करना है, वो आयरस की क्लासेस ले लें आप, सेटोसा, वर्जीनिका और वर्सिकुलर। बात यह इम्बैलेंस की कि बीस बीस क्लास, बीस बीस डेटा पॉइंट्स हैं सेटोसा और वर्जीनिका के, और जो हमारे पास वर्सिकुलर है उसके दो या तीन डेटा पॉइंट है, ठीक है, मतलब उनकी जो हमारे पास डेटा पॉइंट्स है वो बिल्कुल ही इम्बैलेंस आ रहे हैं। अब रीजन ये है कि इम्बैलेंस डेटा सेट को हैंडल करने के लिए आपको डेटा को ऑगमेंट करना पड़ता है, और इंशाल्लाह ये आने वाले दिनों के अंदर डेटा ऑगमेंटेशन की टेक्निक्स भी आपको पढ़ाई जाएंगी कि आप डेटा को ऑगमेंट कैसे कर सकते हैं। सेकेंडली, आप कभी कभार ये भी होता है कि आप उस कैटेगरी को निकाल के बाहर करते हैं या आप बता देते हैं कि इस कैटेगरी में डेटा जो था इसके डेटा पॉइंट इतने थे, that's why we are actually assuming कि इसकी एक्यूरेसी इतनी हो सकती है। सो अभी बताने का मकसद ये है कि जब हम डेटा को अच्छे तरीके से देखेंगे in future we will see कि इम्बैलेंस डेटा सेट किस तरीके से चलता है, एंड there are algorithms जो इस पे काम करते हैं, खासतौर पे जो मैंने आपको एक्सजी बूस्ट बताया, एक्सट्रीम ग्रेडियंट बूस्टिंग, और डिफरेंट किस्म के अंदर एल्गोरिथम्स जहाँ पे इंसेंबल के मेथड्स होते हैं, ये इम्बैलेंस डेटा सेट पे अच्छा परफॉर्म करते हैं, ये आउटलायर्स पे भी अच्छा परफॉर्म करते हैं, और ये ऐसे डेटा सेट पे भी अच्छा परफॉर्म करते हैं जिसमें क्लासेस जो हैं दो बहुत ज्यादा हैं लेकिन एक कम है, जिसको हम कहते हैं रिड्यूसिंग the बाइसनेस, जिसको ओवरफिटिंग भी बोला गया था अगर आपने वो लेक्चर में देखा हो। सो बात यह है कि न्यूरल नेटवर्क और जब हम इस तरह की चीजों की तरफ आगे जाएंगे then we will discuss imbalance data set, खास तौर पे क्लासिफिकेशन के टास्क ऑन इमेज क्लासिफिकेशन। और हमारे पास बहुत ज्यादा सिनेरियो होते हैं कि कैट्स की तस्वीरें ज्यादा हैं, डॉग्स की कम है, तो कैट्स जो है वो ज्यादातर हमारे पास आती जाएगी। So we have to take care of that thing. हम रोटेट कर लेते हैं या उसके कलर्स को थोड़ा बहुत मैनिपुलेट कर लेते हैं, तो इसको डाटा ऑगमेंटेशन बोलते हैं, which we will do that इंशाल्लाह इन फ्यूचर। जी डॉक्टर फर्रुख भाई, आपने Question कर लिए थे। अम, अ, शाहिद उमर, आपका कोई Question है प्लीज आस्क।
अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम सलाम जी।
अ, सर मैंने ये पूछना था कि एक लेक्चर में आपने कहा था कि यहाँ से हम एडवांस Machine Learning शुरू कर रहे हैं ना, तो एक्चुअल में नोट्स बना रहा था, मैंने लिखे नहीं थे, तो क्या वो इंसेंबल एल्गोरिथम से शुरू हुआ था एडवांस Machine Learning?
अच्छा, ये आप पे डिपेंड करता है। मैं आपको एक बात बताता हूँ, जिसको Machine Learning का नहीं ना पता, जिसको एबीसी भी नहीं पता, उसके लिए Machine Learning एडवांस है, क्योंकि बेसिक हमारे लिए है ना, जिसको पता है कुछ। तो जैसे जैसे आप स्टेप अप करते जाते हैं ना, बिलीव मी, जो अभी इस वक्त आपको पता है ना, कई ऐसे लोग हैं जिनको ये भी नहीं पता, तो उनके लिए ये भी एडवांस है। तो आहिस्ता आहिस्ता जब मैं आगे चलूंगा, जैसे न्यूरल नेटवर्क हम देखेंगे, जैसे हम रेजनेट या ट्रांसफर लर्निंग देखेंगे, जैसे हम पाईटॉर्च की लाइब्रेरी देखेंगे, टेंसर फ्लो की देखेंगे, वो और भी एडवांस होंगे। लेकिन एंसेंबल के एल्गोरिथम बेसिकली इंटरमीडिएट लेवल पे आप कह सकते हैं कि Machine Learning है। बहुत एडवांस लेवल पे अगर आपने जाना है तो इंशाल्लाह हम जब ट्रांसफॉर्मर्स की बात करेंगे वो एडवांस Machine Learning होगी। लेकिन वही बात है ना, आपके लिए एडवांस क्या है डिपेंड्स कि आपको कितना पता है, राइट। तो मुझे पता है कि मैं जीरो से स्टार्ट कर रहा हूँ, तो जब मैंने एंसेंबल का बोला वो एडवांस ही था उस वक्त, ठीक है। ओके जी, जी तो फैल साहब आप अगर चेक कर लें, अगर आपका चल रहा है माइक। अल्लाह नहीं चला अभी भी, सॉरी फॉर दैट, कोई मसला नहीं। मैंने आपका Question देख लिया था कि आप गूगल पे, गूगल कोलैब के ऊपर कोई काम कर रहे थे और Google Colab which gives me MSE and MAE very big values which are normally less than one and नहीं, मैंने कभी नहीं कहा कि एमएसई और एमएई लेस देन वन होती है, मैंने कभी नहीं कहा। ये जितनी ज्यादा होती है इसका मतलब है आपकी जन लाइन जो है वो सारे के सारे डेटा पॉइंट से बहुत दूर है और रुस के बैठी हुई है कहीं दूर जाके, ठीक है, और इतनी दूर है कि वो कहती मैंने नहीं आना। ये उस फूफो की तरह जो शादी पे नाराज हो जाती है, ठीक है, मैं नहीं आती, उन्हें से कौन हो गए। सो ये वही <laughs> चीज है यहाँ पे। अच्छा, यहाँ पे काफी फीमेल्स भी हैं जो फूफियाँ होंगी, डोंट वरी, हमारे भी सिस्टर्स हैं जो और हमारी भी फूफियाँ हैं, so don't worry about that, it's general example, ठीक है, कोई हमें दिल पे ना ले ले। मैं कह देता हूँ वो उन चाचुओं की तरह, चले लड़के भी नाराज ना हो, लड़कियां भी नाराज ना हो, उन चाचुओं की तरह जो शादियों पे नाराज हो जाते हैं, सानू तो बुलाया नहीं, मेरे फलाने मुंडे ने बुलाया। सो अब होता क्या है कि जब आप एमएई और एमएसई की बात करते हैं, ये एरर है, ये कभी भी एक रेंज में नहीं होती, जितनी ज्यादा है उतना गलत है आपका model, you have to maintain that. R square की वैल्यू जीरो से वन होती है जो मैंने आपको बताया था, ठीक है। आर स्क्वायर कभी नहीं कहता कि आपका मॉडल अच्छा है, आर स्क्वायर सिर्फ ये बताता है कि रिलेशनशिप कैसा है इन दोनों का, राइट। तो इस मैट्रिक्स को दोबारा से पढ़ें, आपको समझ आ जाएगी। ओके, तो हमारे पास शेख इरफान उल्लाह का Question है जी, प्लीज गो अहेड। इरफान भाई अनम्यूट कर लें खुद को, आपके सामने स्क्रीन पे आ रहा होगा, अनम्यूट योरसेल्फ। मैं दो तीन दफा आपको रिक्वेस्ट भेज चुका हूँ, देखिएगा। चले मीनवाइल फर्रुख भाई आपका Question है तो प्लीज गो अहेड।
अस्सलाम वालेकुम सर।
अच्छा इरफान भाई पहले पूछें फिर फर्रुख भाई, दोनों के माइक ओपन है जी। इरफान भाई
ठीक हो।
अ, सर Question मेरा आपसे ये था अ, जो असाइनमेंट हमने की थी मैं वो प्रेजेंट करना चाह रहा था लेकिन अ, उस तरीके से तो मेरी प्रेजेंटेशन नहीं थी। और अ, मतलब प्रेजेंट करने में मुझे कोई मसला नहीं है क्योंकि मुझे टोटल दो माह हुए हैं कंप्यूटर को जानने में। मतलब इक्कीस अक्टूबर को मैंने ये सफ़र आपके साथ शुरू किया था। इस असाइनमेंट में मैंने एक चीज़ देखी थी, मैंने डायमंड का डेटा सेट लोड किया और उस पर जो मैट्रिक्स है हमारे मीन स्क्वायर्ड एरर हो गया और मीन एब्सोल्यूट एरर। अब जैसे डेटा ये फिफ्टी फोर थाउजेंड रोज का डेटा है, उसमें एमएसई और ये वैल्यूज जो है मेरे पास थाउजेंड्स में आ रही थी।
हम्म।
तो क्या ऐसी भी पॉसिबिलिटी होती है या मैं कहीं कोई गलती कर रहा था उसमें?
अच्छा, पहली बात तो ये है कि आप जिन फीचर्स को लेके चल रहे हैं ना, उनको चेक करें कि एक फीचर की वैल्यू थाउजेंड में है, एक की वैल्यू पॉइंट में है, एक की वैल्यू टेंस में है। There is a term called data scaling, you have to use that.
hmm, ठीक।
ठीक है,
बस वो इसी वजह से मैं थोड़ा सा नॉर्मली जितने भी हमने वो, अ, आपकी जो प्रीवियस लेक्चर हैं जिसमें मैट्रिक्स डिटेल से पढ़ रहे हैं तो नॉर्मली स्कोर हमारा पॉइंट एट आता है या मैक्सिमम वन तक आ जाता है ना। इसमें मैं थोड़ा सा वरिंग इस वाले हवाले से था कि हंड्रेड थाउजेंड तक भी उसमें मीन एब्सोल्यूट एरर या मीन स्क्वायर्ड एरर है, जबकि आर स्क्वायर की वैल्यू है वो जीरो से जीरो वन के दरमियान ही आ रही थी, जीरो पॉइंट एट एट या जीरो पॉइंट।
वो उतनी रहनी, वो वो उस रेंज से जानी नहीं है बायोमेट्रिक्स में, ये चीज़ हमने क्लियर की है।
तो इस इसमें थोड़ा सा मुझे वो था कि पता नहीं मैं कहीं कोई गलती कर रहा हूँ।
नहीं नहीं नहीं।
तो
अच्छा, ये आपको एक यहाँ पे साइंटिफिक ट्रिक बता देता हूँ। लोग इसी वजह से आर एम एस सी use करते हैं क्योंकि उसकी वैल्यू कम आती है, रूट मीन स्क्वायर एरर, जजर हो जाता है ना, रूट आ जाता है उसका, अंडर रूट, तो इस वजह से वो यूज करते हैं और साइंटिफिक लेवल पे यही यूज होती है आर एम एस सी, और ये वजह है, मेनली ये वजह है, और कोई वजह नहीं है।
thank you.
अब यहाँ पे आपको एक बात बता देता हूँ, आप कभी भी छोटे से एक फल को, फॉर एग्जांपल एक छोटे मैंगो को आप बहुत बड़े दरख्त के साथ कंपेयर नहीं कर सकते। You have to find a fruit जो सेम साइज का होगा, ठीक है। You can not compare something which is totally different. मतलब शार्क मछली को आप अपने जो टैंक में, घर में, एक्वेरियम में पड़ी हुई मछलियां उनके साथ कंपेयर ही नहीं कर सकते, क्योंकि वो कहाँ पे पड़ी है, वो कितना बड़ा साइज है, उसकी प्रॉपर्टीज डिफरेंट है। So scale things in into one level, फिर ये काम अच्छे तरीके से करेंगे। और ये डेटा प्री प्रोसेसिंग के जितने भी स्टेप्स मैंने आपको बताए हैं, प्लीज गो अहेड। और डेटा प्री प्रोसेसिंग के बगैर आपका यही हाल होना है, एमएसई इतनी ज्यादा आनी है तो सिर फड़ के बह जाना। अक्सर औकात मेरे एक स्टूडेंट कहता होता सर ये मेरा बीपी हाई करती है। मैं कहा भाई बीपी ना हाई कर, तू टाइटेनिक के डेटा पे काम कर लो। तो अक्सर औकात ऐसा होता है, frustration is the key to success in coding, ये हमारे मेंटोर्स कहा करते हैं। और जब भी हम वहाँ पे जर्मनी के अंदर भी ये जब लेक्चर होता है हमारा कोडिंग का, मैं पहली बात ये करता हूँ कि अगर आप फ्रस्ट्रेशन से डील नहीं कर सकते, डोंट कम फॉर कोडिंग, कभी ना कोडिंग की तरफ आए, क्योंकि एरर्स इतनी आती हैं आपकी सोच दंग रह जाती है। ठीक हो गया जी। जी फर्रुख भाई आपका Question.
अच्छा डॉक्टर साहब, एक सजेशन चाहिए आपसे कि अभी आप प्री प्रोसेसिंग का भी डिस्कस कर रहे थे, डाटा रैंगलिंग, तो कुछ सॉफ्ट इसमें एक्सटेंशन हैं हमारे पास ना, तो उसमें माइक्रोसॉफ्ट जो डाटा रैंगलर है वो यूज कर सकते हैं, उस पर कोई आप थोड़ी सी रहनुमाई करेंगे तो हमारे लिए काफी काम आसान हो जाएगा।
पहली बात तो ये है कि मैं automation in data pre processing के बिल्कुल खिलाफ हूँ, सीधी सी बात है। उसकी रीज़न क्या है कि यार आप देखें, अगर आपने अपना डेटा प्री प्रोसेस प्रोसेस करना है, उसको व्यू करने के लिए तो आप एक्सटेंशन यूज करें, जैसे मैंने अभी आपको बताई पांडास प्रोफाइलिंग की एक डेटा रैंगलर की एक्सटेंशन है। अक्सर औकात आप मेरी भी नोटबुक के अंदर जब डी एफ डॉट हेड करता हूँ नीचे आपको नजर आ रही होती है, वो सिर्फ मैंने डेटा को देखने के लिए करना होता है। मिसिंग वैल्यूज कंप्यूट मैं कभी नहीं ऑटोमेटिकली करता, कभी मैं ना करूंगा। आउटलायर्स को मैं कभी नहीं ऑटोमेटिक करता, कभी ना मैं करूंगा। रीजन क्या है, मैं सिनेरियो को देखते हुए आउटलायर्स को रिमूव करता हूं, क्योंकि मैं बजाते खुद डिसाइड करता हूं 1.5 फैक्टर रखना है, 2.5 रखना है, 1 रखना है, क्या करना है। जी स्कोर मेथड के थ्रू आउटलायर रिमूव करना है तो मैंने 2.9 पे करने हैं या 3 पे करने हैं, I have to decide that. तो ये छोटी छोटी चीजें मैथमेटिकली मुझे डिसाइड करनी है और मैं फ्रीडम को अच्छा समझता हूँ बजाय इसके कि मैं किसी ऑटोमेशन की तरफ जाऊँ। वही बात ना कि आपको आपके बॉस ने काम दिया, आप कभी भी आके अपने छोटे बच्चे को या किसी कजन को नहीं कहते यार ये कर देना। तो ये वही चीज है, जब काम आपने करना है तो उस पर पूरी कमांड लेके करें। इस चीज का मजा भी हो रहा है और जब आप प्रेजेंट करेंगे ना आपको तब समझ आएगी कि आपको डेटा को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। तो डेटा प्री प्रोसेसिंग का मतलब डेटा को रेंगल करना नहीं है, डेटा को समझना है, डेटा को सूंघना है, डेटा के बारे में सारी की सारी इंफॉर्मेशन गेन करना है, otherwise you can't work on that. Okay जी, शहाब भाई हैं हमारे पास।
अस्सलाम वालेकुम सर, आवाज़ आ रही है?
जी जी प्लीज बोलिएगा।
सर जी मेरा Question है सर जी, जिस तरह हम मॉडल को ट्रेन करते हैं ना, तो उसके बाद जब हम वैल्यू प्रिडिक्ट करते हैं, तो जब हमारे पास वैल्यू प्रिडिक्टेड वैल्यू जो है ना जब गलत आती है, तो हम सबसे पहले मॉडल में कहाँ पे गलती नोट करेंगे? यानी जिस तरह हमने वो टिप्स के डेटा को मॉडल ट्रेन किया ना, उसके बाद हमने देखा कि हमारे पास वैल्यू जो है ना प्रिडिक्टेड वैल्यू गलत आ रही थी, तो तो हम फिर मॉडल में सबसे पहले कहाँ पे जाएंगे, देखेंगे कि हम हमसे गलती कहाँ पे हुई है?
बहुत अच्छा Question और इसका आंसर एक ही है, इट डिपेंड्स। आपने किस स्टेप पे कहाँ गलती की है। अगर आपको स्टेप्स का नहीं पता पीछे तो फिर आप मॉडल रन ही ना करें, ठीक है। ये पूरा एक वर्क फ्लो है, प्री प्रोसेसिंग करने के बाद आपने डेटा पे आना है। जो ज़्यादातर गलतियां होती हैं वो आउटलायर के अंदर होती हैं। जो ज़्यादातर गलतियां होती हैं आउटलायर के अलावा आपकी मिसिंग वैल्यूज में होती हैं। जो ज़्यादातर गलतियां होती हैं वो स्केलिंग के मिन मैक्स स्केलर या स्टैंडर्ड स्केलर के यूज़ करने में होती हैं। जो बहुत ज़्यादा गलती होती है और वो हर किसी से होती है, बिलीव मी आपसे भी हुई है। अगर आपसे वो गलती हुई है तो मुझे चैट में ज़रूर बताइएगा। अक्सर औकात आप इनकोडिंग करना भूल जाते हैं और वो नीचे कहता है we can not convert the flow the string into float, होता है ना ऐसे, और ये हर किसी से होती है, मेरे से तो हर दफ़ा ही होती है बाय the way. तो ये मुझे अच्छी लगती है ये एरर, क्योंकि मुझे अच्छा फील होता है कि यार मैंने इस एरर को रिजॉल्व कर लिया। और वो जो एक वो छोटा सा एक होती है ना जिसको हम विन सिचुएशन बोलते हैं, वो होना ज़रूरी है। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं, ठीक है जी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। और ऐसे एरर अच्छे एरर होते हैं, ये वो एरर होते हैं जो छोटी छोटी गलतियां करके आपको एक मोटिवेशन देते हैं कि यार you can do it, right जी। अच्छा, बाकी जिन लोगों के Question है please write down in the chat.
सॉरी जी, बाकी जिन लोगों के Question है they can write down in the chat, तो मैं उनके आंसर करने की कोशिश करूंगा। Now last but not the least, आप लोगों से सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है कि अपनी मोटिवेशन ना छोड़ें अगर आपने कुछ करना है, ठीक है। दूसरी रिक्वेस्ट, चलें दो कर लेते हैं, वो ये है कि अब एडवांस लेवल पे काम स्टार्ट होने वाला है। जैसे अभी भाई का Question था कि एडवांस कितना एडवांस, अब और भी एडवांस, ठीक है। मतलब वो कहते हैं ना कि एक, एक सीढ़ी का, एक स्टेयर का पहला स्टेप आप चढ़े हैं, दूसरा चढ़े हैं, तीसरा चढ़े हैं, अब मिड में पहुंच गए हैं आप, ठीक है, क्योंकि तीन माह हो चुके हैं, 90 डेज हो चुके हैं इस course को, मिड में हम पहुंच गए। इंशाल्लाह आप थोड़ा सा एडवांस लेवल पे आएगा और आपको रिकॉर्डेड लेक्चर भी मेरे मिला करेंगे, because sometimes I feel like recording is the best way to go, और वो रिकॉर्डेड लेक्चर की क्वालिटी भी अच्छी होती है और मुझे पता है मैंने टू द पॉइंट बात करनी है और मेरी डिस्ट्रैक्शन भी कम होती है खासतौर पे लाइव सेशन की निस्बत। सेकेंडली हमारे लाइव सेशन भी हुआ करेंगे, सो हमारे पास काम बढ़ने वाला है, ठीक है, कल परसों और आने वाले दिनों के अंदर। So I would highly recommend, highly recommend कि प्लीज़ जितना कुछ आपने अभी तक कर लिया उनको रिवाइज करते रहें साथ साथ और प्रैक्टिस करते रहें, ठीक है। अब अगली चीज़ ये है, अ, मैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग को स्टॉप करता हूँ।